हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है बांग्लादेश वर्सेस अफगानिस्तान के बीच एंड ये होगा at the Dharamshala HPCA stadium. एक इंटरेस्टिंग बात, ये टीम्स पहले बहुत बार मिल चुकी हैं बट इन स्पिनिंग कंडीशंस। ये जो कंडीशंस होंगे वैसे पेसर्स एंड बैटर्स के लिए बेहतर होते हैं, तो it will be very interesting to see कैसे दोनों टीम्स अडेप्ट करती हैं इन कंडीशंस में। मेरे हिसाब से I think Afghanistan थोड़ी स्ट्रॉन्गर है एज उनकी पेस अटैक भी अच्छी है, बांग्लादेश की भी अच्छी है। मे बी जो पहले बॉलिंग कर जाए उन्हें थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाए। 60% मिनी जीएल्स, 40% एसएल्स, बहुत सारे Matchups है इस गेम में, तो जरूर उसके लिए वॉच आउट करिएगा एंड प्रीव्यू को स्टार्ट से एंड तक देखिए ताकि आपको पूरा बेनिफिट मिल पाए। आप सबसे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है प्लेयर कार्ड्स का, तो a big thank you for that. And small leagues हम खेलेंगे MyMaster11 पे, वहां पे हर गेम में बहुत बड़े गिव अवेज भी हो रहे हैं, तो जरूर साइन अप करिए। लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Mini GLs on Dream11, MyFab11 and Fantasy Dangal and Exchange22 picks अब तक तो लाइव नहीं हुए हैं, वीडियो के एंड तक लाइव हो जाएंगे तो डिस्कस कर लेंगे, बट नहीं भी हो तो इंश्योर आप साइन अप कर लें। रुपीज फिफ्टी रियल कैश आपको मिल जाएगा वहां पे इमीडिएटली ऑन साइन अप। तो अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ। उसके पहले remember to join us on Fantasy Cric Pro, final teams update सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगे on Twitter and Telegram, and जो लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन से ही जाइएगा ताकि कोई फेक चैनल से आप ना जुड़े। लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करिएगा इस वीडियो को। अब चलते हैं आज के वेदर रिपोर्ट की। क्लियर वेदर एंड एक पूरा मुकाबला यहाँ पे हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए। One of the most beautiful grounds in the country, ये जो बैकड्रॉप आपको दिख रहा है, मेरा एक ड्रीम है यहाँ पे एक गेम जरूर देखने का। तो clear weather and a full game. Pitch report की बात करें तो गुड ट्रैक हमने देखा था for batting in the IPL, but एक बात याद रखिए, ये एक मॉर्निंग स्टार्ट है, गेम शुरू होगा 10:30 को, तो पॉसिबल है कि मॉर्निंग में वो जो ओस है उससे स्टार्टिंग में थोड़ी मूवमेंट मिल जाए बॉलर्स को। उसके साथ साथ हमने ये भी देखा था कि जो पिच थी इंडिया ऑस्ट्रेलिया वाले गेम में, वहां पे भी पहले ओडीआई में थोड़ी सी मूवमेंट थी, इवन दो वो गेम स्टार्ट हुआ था आफ्टरनून में 1:30 या 2 o'clock को, तो हेंस थोड़ा सा variable bounce and movement. And जो इंडिया ने भी जब चेस किया जैम्पा को मिडल ओवर्स में थोड़ी सी वेरिएबल बाउंस मिली। तो वाइल आईपीएल में बहुत अच्छा ट्रैक था फॉर बैटिंग, पिच रिपोर्ट यहाँ पे बहुत जरूरी हो जाएगा समझने के लिए कि क्या वापस ऐसा ट्रैक आपको देखने को मिलेगा या नहीं। तो ये हुआ pitch report. Remember to sign up on MyMaster11, कुछ एक्सक्लूसिव ऑफर्स हैं आप सबके लिए, वहीं पे लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड आपको मिल जाएगा बहुत सारा रियल कैश। एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 इस गेम के लिए बांग्लादेश से स्टार्ट करें तो तंजिद हसन, लिटन दास, तंजिद हसन बहुत अच्छे फॉर्म में लगे in the warm ups, but obviously a different challenge होगा in the main stages. Najmul Hossain Shanto, Shakib Al Hasan mostly fit हैं for this game. Mehidy Hasan Miraz, Mushfiqur Rahim, Mehidy Hasan जो दूसरे मेहदी है, या महमूदुल्लाह अगर उन्हें ज्यादा बैटिंग डेप्थ चाहिए, Nasum Ahmed, Taskin Ahmed, Mustafizur Rahman and one between Tanzim Hasan and Shoriful Islam. तो ये हुई अफगानिस्तान बांग्लादेश की बात। अब चलते हैं अफगानिस्तान की तरफ। रहमानुल्लाह गुरबाज, इब्राहिम जदरान, रहमत रहमत शाह एंड रहमानुल्लाह गुरबाज की एक बहुत बड़ी पार्टनरशिप हुई थी in the warm ups. Hashmatullah Shahidi, Mohammad Nabi, Najib Zadran, Azmatullah Omarzai, ये स्लॉट में मैं थोड़ा सा डाउटफुल हूँ, कोई और आ सकता है यहाँ पे। Rashid Khan, Mujeeb, Fazal Haq Farooqi and Naveen ul Haq to round up the team. तो दो काफी बैलेंस साइड्स है यहाँ पे। सिर्फ एक जो चीज आपको दोनों साइड में मिसिंग दिखेगी वो है रॉ पेस, एक्सेप्ट फॉर टस्किन सब बॉलर जो हैं जनरली बिलो 140 डालते हैं। सो काफी इंटरेस्टिंग मुकाबला होगा। अब चलते हैं आज के प्लेयर कार्ड्स की। तो पहले हम स्टार्ट करेंगे टीम बांग्लादेश के साथ। स्टार्ट करेंगे तंजिद हसन जो लेफ्ट हैंड ओपनर है, इनके नए हैं साइड में, तमीम का प्लेस ले रहे हैं। इंटरेस्टिंगली इनका भी नाम तंजिद हसन तमीम ही है। एंड पिच इन्हें सूट करनी चाहिए, गुड बैटिंग कंडीशंस, बट ये अपफ्रंट मूवमेंट के सामने स्ट्रगल करते हैं, तो अगर पहले बैटिंग करते हैं वो एक कंसर्न हो सकता है इनके लिए। चेज में फिर भी आप इन्हें कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। फिर बात करते हैं यहाँ पे लिटन दास की। वाइल ये क्लास एक्ट रहे हैं बांग्लादेश के लिए विद द बैट, एक बात याद रखिए इनका जो रिसेंट फॉर्म है काफी कंसर्न है। वापस चेज में मे बी कम मूवमेंट हो तो इन्हें फेवर मिल जाए वहां पे। एंड ये स्पिन के सामने अच्छा एक्सेलरेट करते हैं, मूविंग बॉल के सामने इनका ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा कंसर्न है। अभी भी मेरे लिए एक 50-50 पिक रहेंगे। फिर नजमुल हुसैन शांटो, अब वाइल ये अच्छी पिक है, स्पेशली अगर पहले बैटिंग करते हैं अपना समय लेके खेलते हैं। एक चीज जो आपको स्कोर कार्ड नहीं दिखाएगी वो ये है कि काफी बार ये लकी रहे हैं, इवन दो इनका form as per score card अच्छा रहा है, काफी बार इनके inside edges outside edges stumps के पार गए हैं, फिर भी फर्स्ट इनिंग्स में एक अच्छे अक्यूमुलेटर है, बट इनके Matchups भी ठीक ठाक है। ऑफ स्पिन के सामने इनके कुछ स्ट्रगल्स है एंड अफगानिस्तान के पास दो काफी क्वालिटी ऑफ स्पिनर्स हैं इन द साइड. फिर आते हैं शाकिब की तरफ। इनको आप वैसे भी कोई भी हाल में नहीं ड्रॉप करते, one of the top allrounders in the world and lethal है एकदम स्लोअर डेस्क पे। जीएल्स में जब स्ट्रॉन्गर टीम्स के सामने खेल रहे हैं, जब पहले बॉलिंग कर रहे हैं, तब आप इन पे चांस ले सकते हो। फिर आए यहाँ पे, उसके पहले MyMaster11 and Exchange22 जो नो जीएसटी एप्स हैं आपके, हमारा रेफर कोड है वहाँ पे FCP, आपको बेस्ट ऑफर्स FCP वाले कोड से मिल जाएंगे। So remember to sign up on the MyMaster11 and Exchange22 apps. अब चलते हैं मेहदी हसन मिराज की तरफ, right hand batter and right arm off spinner. I think मैं टीम में अभी के लिए लेके जाऊंगा, एज जैसी ये पिच है कभी कभार जब जल्दी विकेट्स गिरती है मिडिल ऑर्डर पे दारोमदार बढ़ जाता है एंड ये आएंगे सीधा मिडिल ऑर्डर में। एंड रिसेंटली इनका बैट के साथ फॉर्म तो बहुत अच्छा रहा है, बॉल के साथ थोड़ा कम यूज हुए हैं एंड डिफेंसिवली यूज होते हैं, तो वो एक तकलीफ है। जब स्ट्रॉन्गर टीम्स के सामने क्वालिटी पेस अटैक्स के सामने आएंगे तब आप इन पे चांस ले सकते हो, रादर ड्रॉप करने का chance. Mushfiqur Rahim right hand batter and wicket keeper, obviously stable खिलाड़ी हैं एंड फर्स्ट इनिंग्स में अपना समय लेके खेलते हैं, सेकंड इनिंग्स में इनके रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। पिच फिर भी इन्हें सूट करनी चाहिए बट Matchups वापस इनके खास है नहीं।
तो कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हैं। अगर आप गुरबाज को ड्रॉप करने की सोच रहे हो, अगर वो पहले बैटिंग करते हैं, फिर ऑब्वियसली ये ऑटोमेटिक चॉइस बन जाते हैं। एज मिडिल ऑर्डर में एटलीस्ट हम इनसे 20-25 run stably with some catches expect कर सकते हैं। फिर आते हैं मेहदी हसन की तरफ। मेहदी हसन ऑफ स्पिनर है, काफी फ्लैट डालते हैं, वापस पूरा कोटा नहीं करते हैं, जनरली सिक्स बॉलर होते हैं टीम के एंड एक handy hitter down the order, but क्योंकि कोटा का इशू है एंड सामने अफगानिस्तान में काफी सारे राइट हैंडर्स भी हैं, I am not sure इन्हें कितना मौका मिलेगा। फिर चलते हैं नसूम अहमद की तरफ। नसूम अहमद एक काफी बड़े ऑप्शन है यहाँ पे due to the right handers, but वापस पिच इन्हें ज्यादा फेवर नहीं करेगी, इवन दो Matchups अच्छे हैं। एक बात याद रखने लायक होगी कि ये जो Matchups है ज्यादातर स्लो कंडीशंस में है, क्योंकि स्लो कंडीशंस में ये टीम्स एक दूसरे को मिली है जब बांग्लादेश में ज्यादातर गेम्स इन्होंने खेले हैं। ये जो डेक है इतना स्लो में भी ना हो and variable bounce and line and length इनकी की है। अब यहाँ पे अगर वेरिएबल बाउंस होता है ट्रैक पे फिर ये कंसिडर किए जा सकते हैं। फिर चलते हैं टस्किन अहमद की तरफ। I think बहुत इंप्रेसिव रहे हैं off late with pace bounce and एकदम विद एग्रेशन डाल रहे हैं एंड मैं तो डेफिनेटली इन्हें नहीं छोड़ूंगा। मे बी बड़ी टीम्स के सामने आप इन पे जीएल पे रिस्क ले सकते हो इन सेकंड बॉलिंग, बट उसके अलावा I don't think ऐसे फॉर्म में इन पे चांस लिया जाए एंड ये पिच से इन्हें ठीक ठाक असिस्टेंस भी मिलेगी। मुस्तफिजुर रहमान की बात करें तो ये generally hold in the track पे थोड़ा ज्यादा डिपेंड करते हैं। इस ट्रैक में मे बी उतना ज्यादा होल्ड ना हो, फ्लैट सीमिंग पिचेस पे इन पे चांस लिया जा सकता है, बट मुझे लगता है अगेंस्ट अफगानिस्तान ये चांसेस क्रिएट कर सकते हैं। हेंस अभी के लिए ये भी मेरे लिए एक पिक रहेंगे। तांजिम हसन शाकिब काफी इंप्रेसिव लगे हैं, अपफ्रंट इन्हें मूवमेंट भी मिलता है, डेथ में इनके पास ठीक ठाक वेरिएशंस भी है, नए खिलाड़ी हैं बट डेफिनेटली वर्थ ट्राइंग क्योंकि इस ट्रैक पे इन्हें वो असिस्टेंस मिल सकता है। फिर चले शरीफुल इस्लाम की तरफ। ये अपफ्रंट मूवमेंट पे ज्यादा रिलाई करते हैं, डेथ में यूज होते हैं बट I think average है इन द डेथ. अब वापस पहले इनिंग्स में डालते हैं, अपफ्रंट मूवमेंट है तो मैंने ट्राई करूंगा, एल्स मैंने इग्नोर करूंगा। And last but not the least Mahmudullah अगर खेलते हैं इन प्लेस ऑफ मेहदी हसन या any other player, I think ठीक ठाक पिक है। एज ऐसे पिच पे मिडिल ऑर्डर प्लेयर्स का इंपॉर्टेंस काफी बढ़ जाएगा एंड ये काफी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, सो I think आपको काम करके दे सकते हैं। जीएल्स में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। बाकी राशिद के सामने एंड अफगानिस्तान बॉलर्स के सामने इतना नहीं खेले हैं पहले, so let's see how he faces up to the challenge. अब चलते हैं दूसरे टीम की Matchups की तरफ। तो अब बात करेंगे टीम अफगानिस्तान की एंड स्टार्ट करेंगे विथ रहमानुल्लाह गुरबाज। एक बहुत ही अटैकिंग बैटर है आप टॉप एंड ये ऐसे प्लेयर हैं कि जब चल जाएंगे एंड आपकी टीम में नहीं होंगे तो पूरी तरीके से टीम तबाह करके जाएंगे। इन द वी खेलते हैं, फ्लैट डेक्स पे अच्छा करते हैं, बट ये डेक मैं कहूंगा फ्लैट नहीं है, हेंस अभी के लिए हाथ का वहां पे निशान है क्योंकि हमें लगता है कि थोड़ा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा based on the pitch report for him. First innings में ऑब्वियसली बेहतर करते हैं एंड स्ट्रगल्स हैं इनके शॉर्ट बॉल के against, specially short of a good length जब बॉलर्स डालते हैं। एंड हमें टस्किन के सामने इनका मैचअप पता है, नहीं पता है तो आगे मैं आपके साथ बिल्कुल डिस्कस कर लूंगा।
फिर इब्राहिम जदरान की बात की जाए तो वापस सिमिलर स्ट्रेंथ्स है एंड सिमिलर स्ट्रगल्स है, सिर्फ थोड़ा फर्क ये है कि अपना समय लेके खेलते हैं। गुरबाज जैसे मे बी पहले 10 बॉल में ऐसा रैश शॉट नहीं खेलने जाए, खाली वो की फर्क है। उसके अलावा आई थिंक ये भी एक अच्छे प्लेयर है, बट टोटली पिच डिपेंडेंट होगा इनका भी पिक। उसके अलावा फॉर्म भी इनका ठीक ठाक रहा है, बट Matchups कुछ खास नहीं है। रहमत शाह की बात करें तो अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, वार्म अप मैच में भी अच्छा करके आ रहे हैं, बट इनके Matchups कुछ खास नहीं है एंड वापस इन पे कॉल बाद में ही लिया जाएगा। बट मेरे हिसाब से क्योंकि शाकिब के नंबर्स इनके सामने अच्छे हैं एंड कुछ पेसर्स भी इनके सामने अच्छे करके गए हैं, मे बी इन्हें स्लॉट ना मिले। फिर बात करें हशमतुल्लाह शहीदी की, आई थिंक वाइल इनका इनका इनके रिकॉर्ड्स अच्छे हैं in terms of first innings, second innings and form इनका ठीक ठाक रहा है। इनका कन्वर्जन रेट काफी पुअर है, इतने ओडीआईज खेल चुके हैं बट एक भी 100 नहीं मारा है इन्होंने एंड Matchups भी इनके वापस नेगेटिव है। सो स्ट्राइक रेट भी यहाँ पे रेड फ्लैग है, अगर एकदम फ्लैट ट्रैक रही तो 66 का स्ट्राइक रेट एक कंसर्न रहेगा। फिर चले मोहम्मद नबी की तरफ, एक एक्सपीरियंस स्टॉलवर्ट है इनके लिए। I don't know यहाँ पे हाथ का साइन क्यों है नेक्स्ट ओवरऑल, बट ये डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे क्योंकि सामने काफी सारे लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो इन्हें अपना कोटा भी पूरा करना चाहिए एंड उसके अलावा फिनिशर भी हैं डाउन द ऑर्डर, तो मैं डेफिनेटली इन्हें पिक करके जाऊंगा। उस हाथ को इग्नोर करिए एंड अपने मन में एक टिक डाल दीजिए। फिर चलें नजीबुल्लाह जदरान की तरफ। आई थिंक इनका रिसेंट फॉर्म बहुत खराब है, वाइल पिच इन्हें सपोर्ट करेगी, I don't know कि ये कितना खुद को सपोर्ट कर पाएंगे, एज काफी पुअर रिकॉर्ड रहा है इनका रिसेंटली। सो टोटली इनके फॉर्म पे डिपेंड करता है कि ये क्या करते हैं, बट मैं एटलीस्ट पहले गेम में तो इनके साथ नहीं जाऊंगा। जीएल में पहले बैटिंग करते हैं तो एक दो टीम में ट्राई कर सकते हो। अजमतुल्लाह उमरज़ाई बांग्लादेश के सामने जो एक सीरीज हुई थी रिसेंटली, वहां पे ठीक ठाक काम किया था इन्होंने, बट इनके रिकॉर्ड्स कुछ खास नहीं है। चेंजअप्स इनके अच्छे हैं, बट यहाँ पे क्या चेंजअप्स का उतना रोल रहेगा, that's a big question mark, hence अभी के लिए यहाँ पे क्रॉस है। Rashid Khan world class, I think अपना जादू ये वीव करेंगे and first innings second innings मैंने हर सिचुएशन में पिक करूंगा, बस पिच में भी इनके हिसाब की ना हो, बट let's see ये ऐसे टाइप के प्लेयर है कि हर जगह अडेप्ट करके चलेंगे एंड Matchups इनके एवरेज है, कुछ बांग्लादेश बैटर्स को डोमिनेट किया है, कुछ बैटर्स ने उन्हें डोमिनेट किया है, so let's see how it goes for him. उसके बाद ये जो है Exchange22 का लीडर बोर्ड है एंड बिल्कुल आपको साइन अप करना है यहाँ पे ताकि आप इस लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट करिए। Remember that there's no GST and no TDS on Exchange22. So the best offer for you, and आप जल्दी से साइन अप कर लो so that you can make best use of the benefits. Mujeebur Rahman, I think ये ऐसे प्लेयर हैं कि जब बड़ा चेज हो एंड प्रेशर हो तभी आके पावर प्ले में विकेट्स ले जाते हैं, एल्स बैटर्स इनको खेल के निकालते हैं। यही इनका एक बहुत बड़ा कंसर्न है, बट इनके Matchups काफी अच्छे बांग्लादेश के सामने, स्पेशली एज बांग्लादेश में काफी सारे लेफ्ट हैंडर्स है। तो अगर ये सेकंड डालते हैं फिर तो मैं बिल्कुल लेके जाऊंगा, अंडर प्रेशर विकेट्स ले सकते हैं फर्स्ट बॉलिंग में पिच बेस्ड कॉल।
फिर चलें फजल हक फरूकी की तरफ, मे बी पिच इन्हें सूट कर जाए specially in first bowling, but death में इनके स्ट्रगल्स काफी ज्यादा हैं, तो उस बात का जरूर ध्यान रखिए कि मे बी डेथ में आप उनसे उतने विकेट्स ना एक्सपेक्ट कर पाए। ज्यादा समय तो ये भी होता है कि इन्हें डेथ में ओवर्स मिलते भी नहीं। फिर नवीन उल हक, ये है इनके डेथ स्पेशलिस्ट एंड जाने जाते हैं अपने चेंजअप के लिए, और किस बात के लिए जाने जाते हैं वो आप ऑलरेडी जानते हो। ज्यादा ओडीआई क्रिकेट नहीं खेली अब तक। Wait and watch call based on the toss and based on the pitch. Second bowling में मे बी इन्हें नहीं ट्राई करूं। तो ये हुई नवीन उल हक की बात। अब चलते हैं Matchups की तरफ। मुशफिकुर रहीम वर्सेस फजल हक फरूकी, दो बार आउट हुए हैं, बट क्या उन्हें फेस करेंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लिटन दास वर्सेस मुजीब, वापस यहाँ पे आप देख सकते हो दो बार आउट हुए हैं, बट ठीक ठाक खेला, स्ट्राइक रेट यहाँ पे ठीक ठाक है। रहमत वर्सेस टस्किन एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग, चार बार आउट हुए हैं एंड स्ट्राइक रेट बहुत खराब है। हेंस मैंने कहा कि रहमत पे को मैं कंसिडर करूंगा अगर लेना या नहीं, एज एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है उनके सामने। गुरबाज वर्सेस शाकिब, शाकिब गुरबाज ने इन्हें ठीक ठाक खेला है, बट शाकिब इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं, so don't be surprised if you see Shakib in the power play. Ibrahim Zadran versus Shoriful Islam, दो बार आउट हुए हैं एंड स्ट्राइक रेट भी काफी खराब है एंड 21 बॉल्स, सो शोरिफुल इस्लाम भी टीम में अपनी जगह ये मैचअप के बेसिस पे बना सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं आज के फैंटेसी टीम की तरफ। So we start with the keeping section here and यहाँ पे हमारे पास रहमानुल्लाह गुरबाज जो एक अच्छी चॉइस है, अभी के लिए मैं पिक करके जा रहा हूँ, but maybe based on the toss ये चेंज किया जाए। लिटन दास भी एक ठीक ठाक चॉइस है। बैटिंग सेक्शन की बात करें, Ibrahim Zadran is the top choice, so is Najmul Hossain Shanto. अभी के लिए इन दोनों में से एक के साथ ही जाना पड़ेगा, तो मैं जा रहा हूँ विद इब्राहिम जदरान, एज अगर शोरिफुल को खेल के निकालते हैं तो उसके अलावा काफी ठीक कर सकते हैं। नाजिब Najmul Hossain Shanto totally toss based call रहेगा। सेकंड इनिंग्स में तो उनका रिकॉर्ड काफी खराब है, मे बी इन दोनों में से जो भी पहले बैटिंग करे मैं उनके साथ जाऊंगा। उसके अलावा जो पिक्स है यहाँ पे आउट ऑफ फॉर्म पिक्स हमारे पास काफी यहाँ पे इन द ऑप्शन, जैसे रहमत शाह आपको पता है एक नॉक के अलावा कुछ खास किया नहीं। हशमतुल्लाह शहीदी भी आउट अप एंड डाउन रहे, same for Najibullah Zadran and Mahmudullah recently उतना नहीं खेले हैं। फिर चले ऑलराउंडर्स की तरफ, यहाँ होंगे आपके सारे की picks, Shakib Al Hasan, Mehidy Hasan Miraz, Mohammad Nabi, all three without thinking. फिर यहाँ पे है गुलबदीन नाइब not available, Mehdi Hasan अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं मे बी कंसिडर करो, बट जितने राइट हैंडर्स हैं मैं तो नहीं जाऊंगा उनके साथ। बॉलिंग में Rashid Khan straight forward pick, Taskin Ahmed straight forward pick. तो ये जो सात प्लेयर्स हैं आपकी जो जीएल टीम्स है इन सात के अराउंड रिवॉल्व करेगी एंड जो बाकी चार है टॉस सब्जेक्टिव हमको लेने पड़ेंगे। तो अभी के लिए कौन से पिक्स होंगे एंड कौन से based on the toss change किए जाएं, मैं जाऊंगा विद फजल हक फरूकी, एज मुझे लग रहा है कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं एंड इनके Matchups भी ठीक ठाक है। प्लस याद रखिएगा जो बांग्लादेश का टॉप ऑर्डर है तंजिद हसन इनएक्सपीरियंस्ड है and Liton Das out of form है, तो फजल हक फरूकी वहां पे बिल्कुल एक अपना एडवांटेज कैप्चर कर सकते हैं।
मुस्तफिजुर रहमान पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली रहेंगे टीम में, and same for Shoriful Islam. तो हेंस अभी के लिए मैं दोनों के साथ जा रहा हूँ, बेस्ड ऑन द टॉस ये बिल्कुल चेंज किया जा सकता है। एंड फाइनली मैं जा रहा हूँ एक एक्स्ट्रा विकेट कीपर के साथ in the form of Liton Das. ये थोड़ा एक पंट पिक है मेरे हिसाब से, बट मुझे लग रहा है कि अगर अपफ्रंट ये मूवमेंट खेल के निकालें तो हमें पता है कि बांग्लादेश के पास एक साइड से एक स्पेशलिस्ट ओपनिंग बॉलर है, तो वो हिसाब से ये बिल्कुल यहाँ पे अच्छा काम कर सकते हैं। तो मैं अभी के लिए उनके साथ जा रहा हूँ, वापस ये चेंज किया जा सकता है based on the toss and conditions. Captain will be Shakib Al Hasan and vice captain will be Rashid Khan. इस बात पर ज्यादा मत सोचिए, सिर्फ रिवर्सल इस बात पे हो सकता है कि जो भी स्पिनर सेकंड बॉलिंग करे इन दोनों में से उन्हें मैं कैप्टन बना दूं, एल्स उसके अलावा खास कोई चेंज नहीं करूंगा मैं। तो ये हुई मेरी आज की फैंटेसी टीम। अब चलते हैं आज के जीएल ऑप्शंस की तरफ। Low select dark horse picks for this game, Farooqi, Shoriful जो भी पहले बॉलिंग करें डेफिनेटली एक थ्रेट रहेंगे। नवीन अगर पहले बॉलिंग करते हैं एंड अगर सेकंड पेसर है इस टीम के, अगर कोई और पेसर आ जाता है तो इनका कोटा कट हो सकता है। High select droppers bomb Mehidy Hasan अगर पहले बॉलिंग करते हैं, जैसे मैंने कहा due to the conditions. Najmul Hossain Shanto while chasing, हमने ऑलरेडी उनका रिकॉर्ड देख लिया वहां पे, वाइल चेजिंग उनका एवरेज काफी गिर जाता है। फिर Grand League Options Mujeeb, Nabi, Nasum while batting first, which means when they are bowling second in pressure chase they can get some wickets. Batting second, which means bowling first, Taskin and Farooqi. मैं मुझे ज्यादा जैसे हमने बैटिंग सेक्शन में देखा रिलायंस नहीं है in terms of form and matchups, and in दोनों situation Shakib and Rashid I think अच्छे पिक्स हैं जो हमारे करंट डिफॉल्ट पिक्स हैं। तो यही हुई हमारे आज के Grand League Options. अब एक इंपॉर्टेंट बात जो आपको, तो सीरीज वाइज पिक्स जो है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं फॉर अफगानिस्तान, फॉर बांग्लादेश, तो इंश्योर कि आप बाय कर लें इन प्लेयर्स को ऑन Exchange22. अगर पाकिस्तान गेम के पहले देख रहे हैं तो you can even sell these two players. याद रखिए कि ये जो प्लेयर्स हैं पूरा इनका जो सीरीज का पॉइंट से काउंट किया जाएगा एंड ये सिर्फ Exchange22 App पे होता है कि, तो इंश्योर कि आप ये ट्राई करें, एज आपको बार बार कुछ चेंजेस नहीं करते, एक बार आपने ले लिया फिर इनके पूरे सीरीज के पॉइंट्स गिने जाएंगे। तो मैंने इस केस में टस्किन एंड नवीन को बाय किया है एंड अब तक फखर एंड शाहीन को सेल किया है। तो अगर आपको ये करना है आप कर सकते हो on the Exchange22 App, link है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Ensure to like, comment and share. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.